देखिए हेलो स्टूडेंट, आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे integration by part. क्लियर? तो पहले ये कहता क्या है इसको समझ ले। तो according to integration by part, if we have if we have u and v are the two function are the two functions of x are given, then उसका integration हो जाएगा, then integration of u dot v dx ये होता है u integration of v dx minus integration differentiation of u and integration of v dx and this whole dx। Clear? देखिए सबसे पहली चीज़ बाय पार्ट लगेगा कहाँ, जहाँ पे दो फंक्शंस गिवन हो और वो दोनों ही फंक्शंस x के रिस्पेक्ट में गिवन हो, तभी हम dx के रिस्पेक्ट में उसका integration कर पाएंगे। तो जहाँ पे दो ऐसे फंक्शन जो x के फॉर्म में गिवन हो तो उसमें से एक u बन जाएगा और दूसरा v बन जाएगा। तो u dot v dx ये हो जाता है u integration of v dx minus integration of differentiation of u dx into integration of v dx and this whole dx। देखिए इसको रीड कैसे करें। मान लिए ये फर्स्ट फंक्शन है u और ये सेकेंड फंक्शन है, तो फर्स्ट फंक्शन इनटू इसका integration, तो integral of second function, clear, and then minus integral of इस पूरे का, तो differentiation of differentiation of first function first function into integral of second function, clear, और इंटीग्रल इस पूरे का, क्लियर। तो यही कहता है बाय पार्ट। अब यहाँ क्वेश्चन होता है क्या फर्स्ट फंक्शन हम किसी को भी रख सकते हैं, दो फंक्शन दिए हुए हैं तो क्या कोई भी u हो सकता है या कोई भी v हो सकता है? तो ऐसा नहीं है। देखिए इसके लिए कौन सा फंक्शन जो x के फॉर्म में गिवन है वो u होगा या v होगा, इसके लिए हमारे पास एक रूल है, Ilate rule. ठीक है, I indicates inverse function. ठीक है, inverse function such as sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x and etcetera. Clear? L indicates logarithmic function, जो log functions है that is represented by L, and this A represent algebraic function, जैसे x square, x cube, three x square, all comes under the algebraic function. Now next है T, तो trigonometric function such as sin x, cos x, tan x, clear? And now E, exponential function like e की power x, e की power two x, clear, and so on. तो अब अकॉर्डिंग टू आईलेट, आईलेट क्या कहता है, जैसे हमारे पास integration है x log x dx, clear, तो इसमें u कौन होगा और v कौन होगा। तो x हमारा क्या है, x हमारा एल्जेब्राइक फंक्शन है, तो देखिए यहाँ है, और लॉगरिथमिक L उसके ऊपर है, तो जो सबसे पहले आएगा ऊपर आएगा वो हमारा बनेगा u, और जो बाद में आएगा वो फंक्शन हमारे कहलाएंगे v। तो यहाँ पे इसको कंसीडर करना है u और इसको कंसीडर करना है v। जैसे x square sine x, अब इसका integration करना है तो दो फंक्शन है, एक एक्स स्क्वायर है और एक साइन x है। तो एक्स स्क्वायर क्या हो गया, एल्जेब्राइक, तो a पहले आ रहा है, और साइन x trigonometric बाद में आ रहा है, तो इस केस में u यहाँ आ जाएगा और यहाँ ये v बन जाएगा। देखिए यहाँ पे x log x है, ऐसा नहीं जो पहले लिखा है वो u बन जाए और जो बाद में लिखा है वो v बन जाए, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे इस ऑर्डर का बस ख्याल रखना है, आईलेट। क्लियर? तो I hope कि अच्छे से समझ में आया हो। अगले लेक्चर में इसके ऊपर जो rd sharma पे exercise nineteen point twenty five है पूरा, तो उसको कंप्लीट करेंगे। ठीक है, thank you.